आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इग्नू का एक पॉपुलर कोर्स MA HISTORY के बारे में। MA HISTORY जो भी करना चाहते हैं इग्नू से, तो मैं आपको यहाँ पे उसकी FULL DETAIL बताने वाला हूँ कि कोर्स की फ़ीस कितनी होती है, सब्जेक्ट कौन-कौन से मिलेंगे, आपको किताबें कब और कहाँ से मिलेंगी, एग्ज़ाम कब होते हैं, exam fee कब देनी होती है, असाइनमेंट कब मिलते हैं, असाइनमेंट कब सबमिट करने होते हैं। बहुत सारे कोर्स से रिलेटेड क्वेश्चन आपके दिमाग में होंगे, तो वो सारे इस वीडियो में मैं आपको कवर करके समझा दूंगा एक एक चीज़। वीडियो को आपको ध्यान से देखना है और समझना है। यहाँ पे मैं FULL DETAIL बताने वाला हूँ आपको MA HISTORY COURSE के बारे में। तो देखिए, MA HISTORY जो कोर्स है इग्नू का, बहुत ही पॉपुलर कोर्स है और इसको शॉर्ट में MAH कहा जाता है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी, यानी कौन एलिजिबल होगा इस कोर्स को करने के लिए, तो देखिए यहाँ पे जो बैचलर डिग्री जिसके पास हो, यानी जिसने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली हो, जो ग्रेजुएट हो, वो MA HISTORY के लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। यहाँ पे एज का कोई लिमिट नहीं होती, आप किसी भी एज में एडमिशन ले सकते हैं, चाहे आप तीस साल के हों, चाहे आप चालीस साल के हो, चाहे आप साठ साल के हो, चाहे आप सत्तर साल के हो, चाहे आप कोई भी एज में हो, कोई यहाँ पे एज की लिमिट नहीं होती है। बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, ये आपको याद रखना है, या फिर आपके पास कोई हायर डिग्री होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, तो आप इस कोर्स में एडमिशन के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है कि क्या ये कोर्स इंग्लिश मीडियम में ही होता है या ये हिंदी में भी अवेलेबल होता है। तो देखिए, ये आपको दोनों मीडियम में मिल जाएगा, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। आप किसी भी माध्यम से पढ़ सकते हैं। आप इंग्लिश के स्टूडेंट हैं तो आप इंग्लिश मीडियम में पढ़ लो, हिंदी के हो तो हिंदी में पढ़ सकते हो। कोर्स की जो ड्यूरेशन होती है मिनिमम टू ईयर होती है। आपको पता है एमए जो होती है वो दो साल की है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन आप मैक्सिमम करना चाहें तो आप चार साल में भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैक्सिमम का मतलब बहुत सारे नहीं समझते हैं। तो देखिए, मान लीजिए आपने फर्स्ट ईयर कर लिया, उसके बाद आपको लगा कि भाई मैं नहीं कर पा रहा, छोड़ दिया आपने पढ़ाई, तो आप गैप दे सकते हो एक साल दो साल, लेकिन आपको चार साल के अंदर अंदर वो अपना पूरा कोर्स कंप्लीट करना है। या आप मान लो नहीं पास हो पा रहे हो, री आ रही है, बार बार बैक आ रही है, फिर पेपर दे रहे हो, फिर बैक, फिर फेल, ये वो ऐसे चल रहा है, तो आप चार साल के अंदर अंदर आपको अपना कोर्स कंप्लीट करना होता है। ये मैक्सिमम होता है, लेकिन मिनिमम अगर आप सही तरीके से कर पा रहे हो तो आप दो साल में कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा इसका सिस्टम है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि इस कोर्स की फ़ीस कितनी होती है। अगर हम कोर्स में एडमिशन लेते हैं तो फ़ीस कितनी है। यहाँ पे देखिए बारह हज़ार फीस है, यानी कि बारह हज़ार जो फीस है आपकी टोटल फीस है आपके पूरे कोर्स की दो साल की। यहाँ पे आपको एक चीज़ समझनी है, अगर आप पुराना प्रोस्पेक्टस देखोगे, ये लेटेस्ट प्रोस्पेक्टस है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे, पुराने में आपको फीस जो मिलेगी नौ हज़ार मिलेगी, क्योंकि पहले जो फीस थी वो कम थी, अब जो फीस है वो बढ़ा दी गई है। ये दो हज़ार, ये सॉरी बारह हज़ार की जो फीस है, इसमें आपको दो साल में छः छः हज़ार रुपये देने होते हैं, ठीक है। पहले साल जब आप एडमिशन कराओगे छः हज़ार, दूसरे साल जब आप सेकेंड ईयर में जाओगे तो छः हज़ार। लेकिन एक चीज़ आपको और देख ध्यान में रखनी है कि जो पहले साल आप एडमिशन कराते हो तो आपको दो सौ रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ता है, जो कि आपका रजिस्ट्रेशन का होता है। ये केवल और केवल एडमिशन चार्ज आप समझ लो, या फर्स्ट ईयर का में आपको लगेगा, सेकंड ईयर में आपको ये ये वाले दो सौ रुपये आपको नहीं देने होते, ठीक है। सेकंड में आपके छः हज़ार लगेंगे। तो ये हो गया। आगे मैं आपको एग्जाम फीस वगैरह के बारे में भी बताऊंगा, उसे भी ध्यान से समझ लेना। तो यहाँ पे आपको देखो तीन चार चीज़ें समझा दी है। शॉर्ट में इसको बोलते हैं MAH। Course कितने साल का है? मिनिमम दो, मैक्सिमम चार। एलिजिबल कौन है? जो भी ग्रेजुएट है एलिजिबल है। दोनों ही मीडियम में अवेलेबल है, इंग्लिश और हिंदी। फीस, लेटेस्ट फीस क्या है? बारह हज़ार रुपये। ये आपको सारा बेसिक समझा दिया। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ और समझनी है कि ये जो कोर्स है ये दोनों ही सेशन, जो इग्नू के दो सेशन होते हैं, जनवरी और जुलाई सेशन, दोनों में अवेलेबल है। आप किसी भी सेशन में एडमिशन करा सकते हैं। अब ये सेशन का मतलब क्या होता है इसको समझिए। देखिए मान लीजिए अभी आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, आज का महीना अगर मैं बात करूँ, अभी अक्टूबर चल रहा है, अक्टूबर 2020, ठीक है। अब इसके बाद क्या आएगा? नवंबर, दिसंबर, जनवरी। तो कोई एडमिशन लेना चाहता है तो वो जनवरी सेशन में एडमिशन ले सकता है। मान लो जनवरी सेशन में एडमिशन ले लिया अगर, तो उसके एग्ज़ाम जो होंगे वो अगले दिसंबर में होंगे, ठीक है। जनवरी सेशन में अगर एडमिशन ले लिया तो दिसंबर में एग्ज़ाम होते हैं, उसका रिजल्ट आ जाता है फिर फरवरी तक, 45 दिन के बाद, यानी जब आपके एग्ज़ाम हो जाते हैं जिस मंथ में, लगभग 45 दिन के बाद आपका आपका रिजल्ट जो है आ जाता है। तो इस तरीके से आपका फर्स्ट ईयर हो जाता है। तो यहीं पे आपको दो तीन चीज़ें समझनी है, यहाँ पे कन्फ्यूज़न हो जाती है। जनवरी में आपने एडमिशन लिया, आपका एग्ज़ाम दिसंबर में हो रहा है, यानी लगभग लगभग एक साल बाद हो रहा है, ये मान के चलिए आप, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ आपको और समझनी है कि एग्ज़ाम से पहले आपको दो चीज़ें देनी है। एक तो आपकी होगी एग्ज़ाम फ़ीस और दूसरा आपका होगा assignments, ठीक है। आप assignments वगैरह भी जो है आप उसे भी दे सकते हैं। और एग्ज़ाम फ़ीस जो होगी आपकी, जैसे आपके पास सब्जेक्ट होते हैं MA HISTORY में, फर्स्ट ईयर में आपके पास चार सब्जेक्ट होते हैं, सेकेंड ईयर में आपके पास चार सब्जेक्ट होते हैं। तो एक सब्जेक्ट की जो एग्जाम फीस होती है वो डेढ़ सौ रुपये होती है। तो चार सब्जेक्ट की आपकी एग्जाम फीस फर्स्ट ईयर में जो है वो आपको छः सौ रुपये देनी है। वो आपको एडमिशन के टाइम पे नहीं देनी होती, वो आपको ठीक एग्जाम से पहले भरनी होती है, तभी आपका एडमिट कार्ड आता है। तो ये हो गया। यहाँ पे असाइनमेंट आपके कब जमा होंगे? देखिए जब आपके आपके असाइनमेंट दिसंबर में अगर आपके एग्जाम हो रहे हैं तो आपको एग्जाम से पहले आपके असाइनमेंट होंगे, एग्जाम से पहले आपकी एग्जाम फीस होगी। ये दोनों चीज़ें आपको दिमाग में डालनी है। तो असाइनमेंट जो होंगे आपके, ये आपके अगस्त से सितंबर, हो सकता है डेट बढ़ जाए तो अक्टूबर तक शायद आपसे लिए जा सकते हैं। तो इस तरीके से आपके असाइनमेंट की डेट होती है अगस्त सितंबर तक, ठीक है। और जब आपके असाइनमेंट जमा हो जाते हैं उसके बाद फिर आपकी उसी टाइम जब असाइनमेंट सबमिट होने वाले होते हैं लास्ट मंथ में ही आपको फीस का ऑप्शन आ जाता है कि आप फीस भर दीजिए। और जब आप फीस भरते हो तो वहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि आपने असाइनमेंट सबमिट करे या नहीं करे, आपको वहाँ पे यस करके आपको फीस भरनी होती है, ठीक है। तो इस तरीके से प्रोसेस होता है। ये तो हो गया आपका जनवरी सेशन। लेकिन मान लो आपने जनवरी सेशन में एडमिशन नहीं लिया, आप जुलाई सेशन में एडमिशन ले रहे हैं, तो जुलाई में अगर आप एडमिशन लेंगे तो जुलाई के एडमिशन जो होते हैं वो जुलाई में भी चलेंगे, अगस्त में भी चलते हैं, सितंबर तक चलते हैं आपके एडमिशन। हो सकता है लास्ट डेट बढ़ा दी जाए तो अक्टूबर में भी हो जाए। तो ये आपके जुलाई सेशन के एडमिशन हो गए। तो इस जुलाई सेशन में अगर आपने एडमिशन लिया है तो आपकी एग्ज़ाम कब होंगे? तो आपके एग्ज़ाम अगले साल होंगे जून में। ध्यान रखें, अगले साल आपके एग्ज़ाम होंगे जून में। तो जब जून में आप एग्ज़ाम दोगे तो एग्ज़ाम से पहले आपको दो चीज़ें देनी होती है। सेम वही प्रोसेस है जो आपको जनवरी सेशन में आपको जो आगे देखा था वही यहाँ पे भी है। यानी एग्जाम से पहले आपको दो चीज़ देनी है, एक तो आपको एग्जाम फीस देनी है और दूसरा आपको क्या देना है, यहाँ पे असाइनमेंट जमा करने हैं। तो अगर आप जुलाई सेशन में हैं तो आपको मार्च, फेब और मार्च तक आपको अपने असाइनमेंट जमा करने होते हैं। उसके बाद अप्रैल में आपकी एग्ज़ाम फ़ीस वगैरह ले ली जाती है, ठीक है। तभी आपका मई जून, जून में आपका एडमिट कार्ड आ जाता है, यानी कि मई में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा एंड में, और जून से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है। आप किसी भी सेशन में एडमिशन ले सकते हैं और इस तरीके से आप अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी आएगा कि सब्जेक्ट हमारे पास कौन-कौन से होंगे, सब्जेक्ट कितने होंगे। तो देखिए यहाँ पे क्रेडिट सिस्टम होता है इग्नू के अंदर, आपको पता होगा। तो आपको ये जो एमए का कोर्स है इसमें आपको टोटल चौंसठ क्रेडिट पढ़ने हैं दो साल के अंदर, यानी आपको दो साल में अपना जो मतलब पूरे कोर्स में चौंसठ क्रेडिट कंप्लीट करने होते हैं। तो जो आपका पहला फर्स्ट ईयर होता है उसमें आपको चार, देखो आप ये चार आपके पास सब्जेक्ट हैं, एक सब्जेक्ट आपका आठ क्रेडिट का है, ठीक है, आठ क्रेडिट का है, तो आपके चार सब्जेक्ट जो हो जाएंगे वो बत्तीस क्रेडिट बना देंगे फर्स्ट ईयर में, और ठीक इसी तरीके से बत्तीस क्रेडिट आपको करने होंगे सेकंड ईयर में। अब ये क्रेडिट क्या होता है, देखिए जैसे कोई सब्जेक्ट आपका चार क्रेडिट का भी है तो चार क्रेडिट का मतलब है आपका सिलेबस जो होगा वो कम होगा थोड़ा, यानी आपकी बुक जो होगी वो आपको क्रेडिट के हिसाब से ही बुक भी देता है इग्नू, तो आपको चार ही बुक मिलेगी, इस तरीके से आप समझ लो। और आठ क्रेडिट होगा तो आपका सिलेबस थोड़ा ज़्यादा होगा, या फिर आप समझ लो उसकी बुक जो होगी थोड़ी मोटी होगी। ये सिंपल तरीका है समझाने का, और विस्तार से अगर आप कहोगे तो मैं क्रेडिट पे एक वीडियो बनाऊंगा, वहाँ पे मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा इतना। अब देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट में आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, फर्स्ट ईयर में आपको कोई चॉइस नहीं मिल रही है। यहाँ पे फर्स्ट ईयर में आपको कोई चॉइस नहीं मिल रही। जब आप एडमिशन करवाएंगे तो आपके लिए ये कंपलसरी सब्जेक्ट है चार के चार। इस सब्जेक्ट का कोड होता है यहाँ पे, सब्जेक्ट को जैसे हम छोटी क्लासों में सब्जेक्ट को नाम से जानते थे कि ये हिस्ट्री की ये वाली किताब है, हिस्ट्री की ये एंशिएंट है, ये मॉडर्न है और ये मिडाइवल है, इस तरीके से हम पढ़ते थे। तो यहाँ पे अब आप एमए में आ गए हो तो आप, आपको कोड से याद रखना है सब्जेक्ट को, M H I one, M H I two, M H I four और एम एच I five. तो ये आपके सब्जेक्ट हैं, ठीक है। एम एच I one जो है आपका एंशिएंट एंड मिडाइवल सोसाइटी आपको पढ़ना है, एम एच I to में आपको मॉडर्न वर्ल्ड पढ़ना है, फिर फोर में अगर आप आते हो तो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर इन इंडिया पढ़ना है, और फाइव में अगर आप आते हो M H M H five में तो हिस्ट्री ऑफ इंडियन इकोनॉमी आपको पढ़ना है। तो इस तरीके से ही आपके सब्जेक्ट हो जाते हैं। ये कंपलसरी सब्जेक्ट हैं जो आपको फर्स्ट ईयर में मिलेंगे।
ठीक है, ये चार सब्जेक्ट आप कर लोगे। फर्स्ट ईयर जब आपका हो जाएगा तो जब आप सेकंड ईयर में आ जाओगे तो यहाँ पे आपको एम एच आई थ्री मिलेगा। एम एच आई थ्री जो है ये आपका कंपलसरी है, यानी कि सेकंड ईयर में आपका केवल एक सब्जेक्ट कंपलसरी है जो है एम एच आई थ्री। इसके अलावा इतने सारे सब्जेक्ट आपको मिलेंगे, M P S C three, M P S C four, M H I six, M H I eight, M H I nine, M H I ten, ये सारे सब्जेक्ट आपको मिलेंगे। इनमें से आपको चूज़ करना होगा कि आप कौन सा पढ़ना चाहते हो। देखिए, इंडिया नेशनल मूवमेंट पढ़ना चाहते हो तो आप, आप एम एच आई नाइन ले सकते हो। अगर आप अर्बनाइजेशन इन इंडिया पढ़ना चाहते हो एम एच आई टेन ले सकते हो। यहाँ पे आपके पास चॉइस होगी। और देखिए ये जो चार चार क्रेडिट के दो सब्जेक्ट हैं, तो M P S C three, M P S C four, अगर आप इसमें लेना चाहते हो तो आपको ये दो लेने पड़ेंगे, तभी आपका आठ क्रेडिट यहाँ से बनेगा, समझ गए ना आप। तो आपको ये दोनों लेने पड़ेंगे यहाँ पे। लेकिन इसके अलावा अगर आप इनमें से लेना चाहते हो तो आपका एक ही कोर्स जो है वो आपका कंप्लीट कर देगा, आठ आठ आठ। तो इस तरीके से है। यहाँ पे हो सकता है आपको थोड़ी सी कन्फ्यूज़न हो, मैं आपको दोबारा समझा देता हूँ। देखिए फर्स्ट ईयर आप में कोई कन्फ्यूज़न नहीं है, आपको चार सब्जेक्ट मिलेंगे और आपके आठ आठ क्रेडिट के हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन सेकेंड ईयर में आप आते हो तो एक आपका फिक्स है, ये आपका कंपलसरी आठ क्रेडिट का, यानी आपको टोटल बत्तीस क्रेडिट लेने हैं, जिसमें से आठ आपको कंपलसरी मिला हुआ है। तो अब आपके पास जो बच गए, ठीक है, आपके पास 24 क्रेडिट जो है बच गए, यानी आपको अब 24 क्रेडिट पूरे करने हैं। या तो आप आठ आठ क्रेडिट के कोई तीन सब्जेक्ट चूज कर लो यहाँ से, या तो ये हो सकता है, या फिर अगर आप चार चार क्रेडिट वाले ले रहे हो तो आपको ये दो लेके, ये दो सब्जेक्ट आपका आठ क्रेडिट ही बनाएंगे, यहाँ से दो ले लो और फिर यहाँ से कोई दो ले लो, ठीक है, इस तरीके से आप कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। ज़्यादातर जो स्टूडेंट होते हैं वो आठ क्रेडिट वाला चूज़ कर लेते हैं, इसमें फ़ायदा होता है आपको, आप एक बार में मतलब उस सब्जेक्ट को कर सकते हो। तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पे सब्जेक्ट, और फर्स्ट ईयर में आपकी चार कंपलसरी है, सेकंड ईयर में आपका एक कंपलसरी, आपको ऑप्शन मिल जाएगा। जब आप एडमिशन करा लेते हो, जब आप, आप अपने डैशबोर्ड में जाओगे इग्नू के, तो वहाँ पे भी आपको इस तरीके से दिख जाएगा। देखिए जैसे मान लो ये कोर्स है M H I one, M H I two, M H I four और फाइव, ये कंपलसरी है। देखिए ये जो है कलर है ये कंपलसरी की तरफ दिखा रहा है, और ये जो दूसरा कलर है आपको ये ऑप्शनल दिखा रहा है। जैसे ये मेरे सब्जेक्ट है, जब मैंने एम ए की थी तो मैंने M H I one two four five तो फर्स्ट ईयर में कंपलसरी पढ़ा था, और, और सेकंड ईयर में एम एच आई थ्री पढ़ा था, लेकिन ये ऑप्शनल में मैंने चूज़ कर रखे थे एट, नाइन और टेन। तो आप भी यहाँ से ऑप्शन में कोई भी सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हो, जैसे सिक्स भी कर सकते हो चाहो तो, एट कर सकते हो, नाइन कर सकते हो, टेन कर सकते हो, ये एम पी एस सी थ्री या एम पी एस सी फोर भी कर सकते हो, आपके सामने ऑप्शन है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी है कि आपके जो एग्ज़ाम होता है, बहुत सारे जो होते हैं वो गलत तरीके से उसको समझते हैं। देखिए आपका जो एग्ज़ाम होगा और आपका जो असाइनमेंट होगा, दोनों को आपका वेटेज दे, देखा जाता है, दोनों को सौ सौ मार्क्स का लिया जाता है, यानी सौ मार्क्स का ही आपका असाइनमेंट होगा, सौ मार्क्स का आप का एग्जाम होगा, ठीक है। एग्जाम का वेटेज आपका जो होगा वो सत्तर परसेंट कर देंगे और असाइनमेंट का वेटेज जो होगा आपका तीस परसेंट कर देंगे। तो इस तरीके से आपका क्या है पूरा पेपर होएगा और अब अपने असाइनमेंट में जितनी मेहनत करोगे उसके अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिल जाएंगे, पेपर में जैसी मेहनत करोगे वैसे आप मार्क्स मिल जाएंगे आपको। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कंप्लीट FULL DETAIL. और अगर आपको अभी कोई कन्फ्यूज़न है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं उस, उस टॉपिक को लेकर नया वीडियो बना दूंगा, एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट हैं, हो सकता है उनको, अ, असाइनमेंट वेटेज को समझने में दिक्कत आती हो, तो आप मुझे कमेंट में बताएं, मैं आपको समझा दूंगा सारी चीज़ें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।